प्रतिष्ठामूलक सीट बीजेपी की ओर से ये बनाया गया है पाटलिपुत्रा को, जहां से मीसा भारती राजद के यानी भाजपा के प्रतिद्वंदी उम्मीदवार हैं। तीसरा चौथा कोण ये बन रहा है कि एक अरुण कुमार जी जो एलजेपी रामविलास की ओर से अपनी उम्मीदवारी मान के चल रहे थे, काफ़ी तैयारी भी किए थे और बागी होके फिर बाद में उन्होंने बसपा से
हम्म। हम्म जो बागी हो गए बाद में। जी। जी।
टिकट ले लिया। गायक और फिल्मों के स्टार कह लीजिए पवन सिंह वहाँ से निर्दलीय मैदान में उतर चुके हैं, तो उनको लेके युवाओं में एक अलग तरह का उत्साह है कि पवन सिंह अभी अपना प्रेजेंस काफ़ी हद तक बना के रखे हुए हैं, लेकिन उस प्रेजेंस को वो ट्रांसलेट इनटू वोट कितना कर पाते हैं ये अलग चीज़ है।
हम्म। हम्म हम्म।
पवन सिंह के बारे में पहले से चर्चा रही कि वो बीजेपी की ओर से चुनाव लड़ेंगे, बीजेपी में आ गए हैं।
हम्म।
चार दिन पहले बीजेपी ने उन्हें पार्टी से भी निकाल दिया है।
जी। नमस्कार, मैं प्रेरणा, आप देख रहे हैं Swatva Samachar. Loksabha चुनाव के सातवें चरण का अब चुनाव होना बाकी है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि इस बार जो सेवेंथ फेज का इलेक्शन होने वाला है वो इस वक्त कई जगहों पर हॉट सीट बना हुआ है। इस पर चर्चाएं खूब तेज रह रही है। बात पवन सिंह की निकलकर सामने आ रही है तो कहीं आर के सिंह का मसला निकलकर सामने आ रहा है, कहीं upendrakushwaha पर भी बातें हो रही है। तो इस पूरे मसले को लेकर इस वक्त हम वरिष्ठ पत्रकार Rakesh praveer जी से जुड़ने जा रहे हैं और साथ ही चुनावी एनालिसिस पर भी बात करेंगे कि उनका एनालिसिस क्या कुछ कहता है सातवें चरण के चुनाव को लेकर। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, धन्यवाद।
सर, क्या लगता है कि सातवें चरण के चुनाव में अगर बात करें तमाम सीटों पर तो इस बार क्या कुछ हो सकता है?
देखिए, एक बात समझ लीजिए कि बिहार में अब तक छः चरण का चुनाव संपन्न हो चुका है और छः चरण का मतलब है कि बिहार के 80% सीटों पर चुनाव हो चुका है, 20% सीटों पर चुनाव बाकी है, यानी 8 सीट पर। 40 लोकसभा क्षेत्रों का यह बिहार है जिसमें 8 सीट पर अभी चुनाव आने वाले 1 जून को होने वाला है। तो इसमें अब हम लोग गौर करें कि इस सीट में कई ऐसे प्रत्याशी हैं और कई ऐसी राजनीतिक शख्सियतें हैं जिनकी प्रतिष्ठा भी दांव पर लगी हुई है। कुछ लोग अपना हैट्रिक पूरा करने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, कुछ बिल्कुल नए उम्मीदवार हैं। और इसमें जो महत्वपूर्ण चुनाव क्षेत्र है, लोकसभा क्षेत्र के आधार पर हम कहें तो उसमें पटना साहब है, पाटलिपुत्रा है, आरा है, सासाराम तो उतना नहीं, लेकिन काराकाट काफ़ी हॉट हो गया है, कई उसकी वजहें हैं। तो कुल 8 जहानाबाद को लेके कई अटकलें हैं, नालंदा को लेके अटकलें हैं और इन तमाम जगहों पर पहली जून को चुनाव होना है, मतदान होना है। तो अब हम शुरू करें, सबसे हॉट सीट या प्रतिष्ठामूलक सीट बीजेपी की ओर से ये बनाया गया है पाटलिपुत्रा को, जहाँ से मीसा भारती राजद के यानी भाजपा के प्रतिद्वंदी उम्मीदवार हैं और मीसा भारती पिछले 2014 से ही लगातार चुनाव लड़ रही हैं।
हम्म।
ये अलग बात है कि 2014 में 2019 में उन्हें हार मिली थी और दोनों कार्यकाल में जो 2014 से 19 का रहा है और 19 से जो 24 का है, तो इसमें आर बीजेपी की ओर से रामकृपाल यादव, रामकृपाल यादव के बारे में हम सब लोग जानते हैं कि कभी वो लालू यादव के बड़े करीबी थे, आरजेडी में ही थे और आरजेडी से भाजपा में आए और उन्होंने आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव की बड़ी बेटी जो मीसा भारती हैं उन्हें शिकस्त दी थी।
हम्म। जी।
लेकिन एक बात मैं आज यहाँ रेखांकित करना चाहूँगा कि दोनों चुनाव में करीब चालीस हज़ार का, उनचालीस हज़ार का मार्जिन रहा है रामकृपाल यादव और मीसा भारती के बीच में। तो इस बार वो उस सीट को लेके, पाटलिपुत्र लोकसभा सीट को लेके एक अटकली ये है कि ये मार्जिन कोई लोकसभा चुनाव के लिहाज से बहुत ज़्यादा नहीं है, चालीस हज़ार का मार्जिन है।
हम्म।
अगर वो मार्जिन इस बार कम होता है, बढ़ता है, यह दिलचस्प होगा और इसको जानने के लिए हम लोगों को चार जून का इंतजार करना पड़ेगा।
जी।
दूसरा पटना साहिब है, जहां से बीजेपी के कदावर नेता रविशंकर प्रसाद जी हैं और अंशुल अभिजीत कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। अंशुल अभिजीत का खास परिचय बस इतना ही है अभी कि वो मीरा कुमार जी के पुत्र हैं, लेकिन यह है कि वो पहली बार उस सीट से अपना किस्मत आजमा रहे हैं और रविशंकर प्रसाद तीसरी बार उस सीट से चुनाव लड़ रहे हैं।
जी। हम्म।
रविशंकर प्रसाद काफ़ी धाकड़ नेता रहे हैं, केंद्र में मंत्री रहे हैं और उनका राजनीतिक या सियासी सफ़र जो कहिए वो चालीस बरस से ज़्यादा का है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस लिहाज से पटना साहिब क्षेत्र को लेकर भी हम लोग ये कह सकते हैं कि वहाँ चुनाव रोचक होगा। कुछ लोगों का ये भी आकलन है कि शायद अंत में वो चुनाव एक तरफा हो जाए और रविशंकर प्रसाद को एक तरह से वाकओवर मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं है।
हम्म।
चूँकि हम लोग देखें कि जिस ढंग से राजद, कांग्रेस, लेफ्ट और वीआईपी एकजुट होकर बिहार में विभिन्न सभा लोकसभा क्षेत्रों में चुनाव प्रचार कर रहे हैं, उसमें यह है कि किसी भी क्षेत्र में बिल्कुल वाकओवर वाली स्थिति दिख नहीं रही है।
हम्म। हम्म। जी जी।
तो शायद पटना सिटी भी उससे, पटना साहिब भी उससे अलग नहीं है। तो चुनाव भी रोचक होने वाला है, हम लोग को देखेंगे। अब हम आते हैं काराकाट में।
हम्म।
काराकाट को लेके काफ़ी अटकलें हैं। जो आठ लोकसभा क्षेत्र के अंदर पहली जून को चुनाव होने वाला है, उसमें काराकाट को लेके काफ़ी चर्चाएं हो रही है नेशनल मीडिया में भी और प्रोविंशियल मीडिया में भी, और लोगों की नज़रें भी लगी हुई है कि वहाँ से upendrakushwaha जी उम्मीदवार हैं एनडीए के, और इंडी गठबंधन के तौर पर वहाँ पर जो उम्मीदवार हैं राजा राम सिंह, माने सीपीआई एमएल के।
हम्म हम्म हम्म।
तो सीपीआई एमएल और upendrakushwaha के बीच एक तीसरा कोण बन रहा है कि भोजपुरी गायक और फिल्मों के स्टार कह लीजिए पवन सिंह वहाँ से निर्दलीय मैदान में उतर चुके हैं, तो उनको लेके युवाओं में एक अलग तरह का उत्साह है।
हम्म। हम्म हम्म।
और यह माना जा रहा है कि पवन सिंह अभी अपना प्रेजेंस काफ़ी हद तक बना के रखे हुए हैं, लेकिन उस प्रेजेंस को वो ट्रांसलेट इनटू वोट कितना कर पाते हैं ये अलग चीज़ है।
हम्म।
लेकिन इसको लेके upendrakushwaha और जो सीपीआई एमएल के उम्मीदवार हैं उनके बीच एक ये भी है कि सीपीआई एमएल का उम्मीदवार जो है उन्हें एमओआई समीकरण का वहाँ मदद तो मिल ही रहा है, साथ में सीपीआई का भी अपना कैडर है सीपीआई एमएल का, और कुछ दलित वोटों को अंदर भी उन लोगों ने अपना पैठ बनाया है।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन फिर भी ये माना जा रहा है कि in the eleventh hour may be possible कि upendrakushwaha बढ़त बना लें। पवन सिंह के बारे में पहले से चर्चा रही कि वो बीजेपी की ओर से चुनाव लड़ेंगे, बीजेपी में आ गए हैं, चार दिन पहले बीजेपी ने उन्हें पार्टी से भी निकाल दिया है।
हम्म। जी जी।
तो इस सब का क्या असर होता है, मतदाता किस ढंग से पोलराइज होते हैं, किस तरफ वो अपना रुझान रखते हैं, इसके आधार पर काराकाट का निर्णय होना है। अब एक चौथी पांचवी सीट है जहानाबाद।
हम्म हम्म।
जहानाबाद में यह कहा जा रहा है कि जहानाबाद में इंडी और एनडीए दोनों ने अपने उम्मीदवार नहीं बदले। इंडी का जो उम्मीदवार सुरेंद्र यादव पहले थे वही इस बार भी हैं, और जदयू की ओर से यानी एनडीए के उम्मीदवार के तौर पर चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी हैं, तो उम्मीदवार वही हैं।
जी। हम्म।
लेकिन वहाँ एक तीसरा चौथा कोण ये बन रहा है कि एक अरुण कुमार जी जो एलजेपी रामविलास की ओर से अपनी उम्मीदवारी मान के चल रहे थे, काफ़ी तैयारी भी किए थे, और बागी होके फिर बाद में उन्होंने बसपा से आ, टिकट ले लिया और बसपा उम्मीदवार के तौर पर मैदान में आ गए हैं।
हम्म। हम्म। जो बागी हो गए बाद में। जी। हम्म हम्म।
तो ये माना जा रहा है कि अरुण कुमार जी के मैदान में होने की वजह से जो जदयू कैंडिडेट हैं यानी जो एनडीए के उम्मीदवार हैं उनको थोड़ी परेशानी हो सकती है, चूँकि सवर्ण यानी भूमिहार वोट अगर डिवाइड होता है, उसमें कोई डिवीज़न होता है, वो विभाजित होता है, तो उसका लाभ आरजेडी उम्मीदवार को मिलेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन आरजेडी उम्मीदवार भी बुरे इसलिए फंस गए हैं, उनका भी उनकी भी राह आसान नहीं है, क्योंकि वहाँ पर एक मुन्नीलाल यादव जो पूर्व विधायक भी हैं, यादव हैं, वो खड़ा हो गए हैं निर्दलीय के तौर पर, और यादवों के बीच में उनकी काफ़ी पैठ है और ये माना जा रहा है कि यादवों के बीच आ, उनका वोट भी है और वो कुछ अच्छी खासी संख्या में वोट काट सकते हैं, तो उसका नुकसान कहीं ना कहीं राजद उम्मीदवार को होगा।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो एक तरह से भूमिहार और जादवों के बीच में वो पूरा सीट फंसा हुआ है। अब किधर पलड़ा भारी होता है, किनके तरफ मतदाताओं का रुझान होता है, इस पर उसका चुनाव परिणाम निर्भर करेगा। नालंदा में हम देखेंगे जो सातवें फेज का, एक तो मुख्यमंत्री का वो गृह क्षेत्र भी है, कर्म क्षेत्र भी है, और नालंदा में ही माना जाता है कि नीतीश कुमार की पकड़ काफ़ी मजबूत है।
हम्म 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 जी। हम्म हम्म।
तो इस लिहाज से हम देखें कि नालंदा में जो उनके उम्मीदवार हैं वो कौशलेंद्र जी
हम्म। हम्म।
मजबूत स्थिति में भी बताया जा रहा है, जो हम लोगों के पास जानकारियाँ आ रही है, जो हम लोगों के सूत्र से पता चल रहा है।
हम्म हम्म जी।
लेकिन सीपीआई एमएल ने जो वहाँ संदीप सौरभ को उम्मीदवार बनाया है, एक तरह से पहचान के संकट से वो गुजर रहे हैं।
हम्म।
सीपीआई एमएल का कुछ कैडर वोट है और जो इक्वेशन वहाँ एमओआई का और जो सीपीआई एमएल का जो लेफ्ट का वोटर्स है या जो वीआईपी के ओर से कुछ प्रयास हो रहे हैं, तो इसके आधार पर, लेकिन फिर भी ये माना जा रहा है कि शायद संदीप सौरभ उस तरह से कंटेस्ट नहीं कर पाएंगे, उतने फाइट नहीं कर पाएंगे और चंदेश्वर चंद्रवंशी या चंदेश्वर प्रसाद जी की राहें बहुत मुश्किल है।
जी। हम्म।
जदयू प्रत्याशी जो कौशलेंद्र हैं, एक तो इसके पहले भी सिटिंग सांसद हैं, उनका मुकाबला संदीप सौरभ से है।
हम्म। जी।
संदीप सौरभ सीपीआई एमएल के उम्मीदवार हैं और ये माना जा रहा है कि कौशलेंद्र के क्षेत्र में पकड़ भी है और मतदाताओं के बीच उनकी पैठ भी है।
हम्म।
ऐसे में ये देखना होगा कि संदीप सौरभ जो सीपीआई एमएल के उम्मीदवार हैं वो कितना वोट बटोर पाते हैं या फिर माई समीकरण और जो लेफ्ट का कैडर है वो कितना उनको मदद कर सकता है, उस पर नालंदा का निर्भर करेगा।
जी। जी।
आरा में भी हम देखें कि आरा में भी एक तरह से राजकुमार सिंह, आर के सिंह के नाम से जो प्रसिद्ध हैं, केंद्र में मंत्री भी रहे हैं और तीसरी बार वहाँ से वो जो आजमाइश कर रहे हैं और लोगों के अंदर क्रेज भी है उनके काम को लेके, विकास को लेके, वो सारी चीज़ें, और मोदी जी के काम का भी असर है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। लोगों की क्रेज भी है, लोगों के अंदर एक क्रेज भी है। हाँ हाँ। जी, लोग चाहते भी है।
ये सब माना जा रहा है कि केंद्र सरकार की ढेर सारी योजनाएं जो फोर लेन बने या बाकी जो विद्युतीकरण का काम हुआ है, उस सब को लेके माने एक तरह से मोदी का काम और जो आर के सिंह का एक प्रभाव क्षेत्र है, उसमें ये माना जा रहा है कि आरा में बीजेपी अपर हैंड है अभी की स्थिति में।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
वहाँ भी उनको सुदामा प्रसाद से जो सीपीआई एमएल के उम्मीदवार हैं, उनकी लड़ाई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आरा में हम सब लोग ये मान के चल रहे हैं कि वहाँ पर काफ़ी हद तक आर के सिंह को एक तरह से बढ़त की स्थिति में है वो।
जी।
अब दूसरा और तीसरा क्षेत्र जो बच रहा है, जहानाबाद हम लोग चर्चा कर लिए, पटना, पाटलिपुत्र साहिब, बक्सर।
हम्म।
बक्सर में लड़ाई काफ़ी रोचक हो गई है।
जी।
बक्सर में एक तो बीजेपी ने अपने उम्मीदवार को बदल के, यानी जो उनके सिटिंग सांसद थे अश्विनी कुमार चौबे जी, उनका टिकट काट के मिथिलेश कुमार तिवारी जी को अपना उम्मीदवार बनाया है।
जी। जी। हम्म हम्म।
लेकिन मिथिलेश तिवारी जी एक तो उस क्षेत्र के लिए नए हैं और दूसरी परेशानी वहाँ पर यह हो रही है कि आरजेडी ने भी अपने पुराने उम्मीदवार को बदल दिया।
हम्म हम्म।
जगदानंद सिंह को वहाँ से टिकट न दे के उनके बेटे सुधाकर सिंह को टिकट दिया है।
हम्म जी बिल्कुल।
लेकिन इन दोनों के बीच जो मुकाबला है उसमें एक तीसरा एंगल बन रहा है कि एक आनंद मिश्रा जी जो आईपीएस हैं और असम कैडर के आईपीएस अधिकारी रहे हैं, उन्होंने अपनी सर्विस से, अपनी नौकरी से रिजाइन करके चुनाव मैदान में उतरे हैं और एक तरह से एनर्जेटिक है, यंग हैं और लोगों के बीच उनकी पकड़ धीरे धीरे काफ़ी बढ़ी है।
हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
और उनका यह है कि हम समाज सेवा पहले भी करते रहे हैं, समाज सेवा के लिए ही आए हैं और समाज सेवा के माध्यम से ही हम राजनीति में आके भी जनता की मदद करेंगे। इससे एक तो यह वहाँ का जो यंगस्टर है वो काफ़ी इन्फ्लुएंस हो रहा है, काफ़ी प्रभावित हो रहा है। और दूसरी चीज़ है कि वोट का डिवीज़न हो रहा है और वो वोट का डिवीज़न जितना ज़्यादा होगा तो मेरा मानना है या तमाम विश्लेषकों का, जिन लोगों ने नज़दीक से बक्सर के विभिन्न क्षेत्रों को देखा है, उनका यह मानना है कि वहाँ पर बीजेपी उम्मीदवार को उससे नुकसान होगा।
जी।
लेकिन यह नुकसान कितना होता है वो एक देखने की बात होगी।
हम्म।
तो आज की चर्चा में हम लोगों ने जो सातवें चरण यानी अंतिम चरण का जो फाइनल मैच होने वाला है, जो एक जून को ये चुनाव होगा और उसके बाद तीन दिन हम लोगों को इंतजार करना होगा और चार जून को हम लोग फाइनल रिजल्ट देखेंगे।
जी। हम्म।
तो आज इतनी ही चर्चा हम लोग कर किए, आठों क्षेत्र की चर्चा हम लोग कर लिए और हम ये मान के चलते हैं कि ये चुनाव भी, ये चरण भी रोचक हो और मतदाताओं से अपील भी होगी कि वो घर से निकलें, अपने मताधिकार का प्रयोग करें और इस चरण में वो मतदान का सर्वाधिक प्रतिशत लेकर आवें।
हम्म। जी। हम्म।
क्योंकि चुनाव आयोग भी, तमाम राजनीतिक पार्टियां भी, सबकी ये कोशिश है कि मतदान का प्रतिशत बढ़े और फिर अभी चुनाव पाँच साल बाद आने वाला है, तो अगर मतदाता निकल के और भारी संख्या में आते हैं, मतदान का प्रतिशत बढ़ाते हैं, तो शायद चुनाव परिणाम पर भी एक बेहतर असर उसका देखेंगे।
जी।
आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।
तो आपने सुना कि किस तरीके से इन्होंने तमाम जो क्षेत्र है, तमाम जो सीट है जो इस वक्त रोचक बना हुआ है, उस पर Rakesh praveer जी ने बात की है और इन्होंने तमाम छोटी सी एनालिसिस दी है, क्योंकि अगर इस पर बात किया जाए तो इस पर शब्द कम पड़ जाते, क्योंकि ये तमाम आठ लोकसभा क्षेत्रों का इसमें जिक्र था, लेकिन इन्होंने ब्रीफ में इस इन्फॉर्मेशन को देने की कोशिश की और आप तक पहुंचाया है। और भी ऐसे अपडेट लेकर हम आते रहेंगे, तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारे चैनल Swatva Samachar. धन्यवाद।